नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एयरफोर्स एक्स वाई ग्रुप के पेपर के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि आज है अंतिम दिन, यानी कि 12 जुलाई से जो आपके पेपर चल रहे हैं एयरफोर्स के 18 जुलाई तक, यानी कि आज लास्ट है और आज की तीनों शिफ्ट के बाद आपका पेपर हो जाएगा। तो दोस्तों आज 18 जुलाई 2021 को फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ है, जिसके अंदर मैथ, जीके, इंग्लिश और फिजिक्स और रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। मतलब जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनमें से जो भी क्वेश्चंस स्टूडेंट्स को याद थे उन्होंने व्हाट्सएप पर भेजा कि सर ये ये क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में। दोस्तों आप सभी को बता दूं, अगर आप एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं, एक्स वाई ग्रुप की, एसएसआर नेवी की तैयारी कर रहे हैं, डबल ए के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या फिर एनडीए के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप कोस्ट गार्ड की तैयारी कर रहे हैं, या फिर एमआर की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्ज़ाम की डिफेंस से रिलेटेड किसी भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना यार बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन याद है कि सर मुझे ये क्वेश्चन याद है, ये वाला क्वेश्चन और आया था, तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उनको भी डिस्कस कर लेंगे। तो 18 जुलाई फर्स्ट शिफ्ट के पेपर के बारे में एनालिसिस करने जा रहे हैं और किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगर पेपर के लेवल की बात करें तो इसमें जो पेपर का लेवल है वो ईजी टू मॉडरेट लेवल रहा है। ओके, तीन चार क्वेश्चन जो थे कैलकुलेटिव थे, आ, बाकी सब कुछ इजी टू मॉडरेट लेवल रहा है। तो चलिए देखते हैं पेपर को। तो दोस्तों पहला सवाल है सी बी बी की फुल फॉर्म क्या है। देखिए सी बी बी की फुल फॉर्म पूछी गई है तो सी बी बी की फुल फॉर्म होती है कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। क्या होती है? Card verification value. आपसे पूछ सकता है ए एल यू की फुल फॉर्म तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। आपसे पूछ सकता है डी बी एम एस की फुल फॉर्म पूछ सकता है तो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। आपसे फुल फॉर्म पूछ सकता है रैम की फुल फॉर्म पूछ सकता है तो रैंडम एक्सेस मेमोरी। आपसे रोम की फुल फॉर्म पूछ सकता है रैंडम ओनली मेमोरी। आपसे फुल फॉर्म पूछ सकता है आ, क्लास की फुल फॉर्म पूछ सकता है तो कंप्यूटर लिटरेसी। इस तरीके से होती है। आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखिएगा। चलिए एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रृंखला को पूरा करें। रीजनिंग का क्वेश्चन है और श्रृंखला पूरे करने के लिए आया है। देखिए आर अठारह पर आता है और यू इक्कीस पर आता है तो प्लस का तीन हो रहा है। यू ओ पंद्रह पर आता है, आर अठारह पर आता है, प्लस का तीन हो रहा है। ए एक पर आता है, डी चार पे आता है, प्लस का तीन हो रहा है। डी चार पे आता है और जी सात पर आता है, यानी प्लस का तीन हो रहा है। यानी कि सभी के सभी टर्म्स में एक कॉमन टर्म है थ्री जो कि ऐड हो रहा है। तो हम नेक्स्ट वाला टर्म क्या लिख सकते हैं, एल आता है बारह पर, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह पर आता है ओ, ए आता है एक पर, एक और तीन चार, चार पर आता है डी, एन आता है एम एन, चौदह पर चौदह और तीन सत्रह, सत्रह पे आता है क्यू, ई आता है पाँच पर, पाँच और तीन आठ, आठ पर आता है एच। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ओ डी क्यू एच। क्या होगा? ओ डी क्यू एच सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन व्यक्तियों की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात सात अनुपात नौ है। आठ साल पहले उनकी उम्र का योग छप्पन था, तो वर्तमान उम्र क्या है? देखिए आठ वर्तमान आयु का रेशियो दे रखा है और आठ साल पहले उनकी आयु कितनी थी? छप्पन, यानी कि वर्तमान में अगर प्रेजेंट में देखा जाए तो उनकी उम्र कितनी है? छप्पन प्लस आठ, आठ को ऐड कर दिया जाएगा, यानी कितना हो जाएगा? चौंसठ बरस। आज की बात करें तो कुल योग कितना बैठ रहा है? तो चार और तीन सात और नौ, चार और सात ग्यारह, ग्यारह और नौ बीस, यानी कि बीस यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है? चौंसठ दे रखी है। कितनी दे रखी है? चौंसठ। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या पूछी है? एक यूनिट की वैल्यू होगी चौंसठ बटे बीस। अब आपसे किस किस की पूछ रहा है, उनकी वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। तो पहले चार का गुणा करेंगे तो वर्तमान उम्र पहले वाले की निकल आएगी, फिर सात का गुणा करेंगे दूसरे वाले की निकल आएगी, फिर नौ का गुणा करेंगे तीसरे वाले की उम्र निकल आएगी। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लॉन्च पुस्तक who painted my lust red के लेखक कौन हैं? देखिए लॉन्च हुई पुस्तक who painted my lust red, इसके लेखक हैं श्री अय्यर। कौन है? श्री अय्यर इसके लेखक हैं। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत का 25वां उच्च न्यायालय स्थापित किया गया है? देखिए भारत में उच्च न्यायालय की उच्च न्यायालय की बात करें तो भारत में इस समय वर्तमान में कुल मिलाकर 25 उच्च न्यायालय हैं। हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के बारे में बात करें तो हाई कोर्ट का जो अनुच्छेद है आर्टिकल 214 अनुच्छेद 214 के अंतर्गत हाई कोर्ट आता है। हाई कोर्ट को 123 के तहत अध्यादेश जारी करने का अधिकार है, यानी कि रिट जारी करने का अधिकार है हाई कोर्ट को आर्टिकल 123 के अंतर्गत। अगर बात करें भारत का जो 25वां हाई कोर्ट है ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश के अमरावती ज़िले में है। कहाँ पर? अमरावती ज़िले में, आंध्र प्रदेश के अमरावती ज़िले में भारत का 25वें हाई कोर्ट की स्थापना की गई है। चलिए दोस्तों तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्रिकेटर ने आठ मैचों में बावन रन की औसत से रन बनाए। आठ मैचों में बावन रन की औसत से बनाए। पहले पाँच मैचों का औसत पचास था, पिछले तीन मैचों का औसत ज्ञात कीजिए। देखिए आठ मैचों की बात करें तो आठ गुणे बावन, यानी कि कुल मिलाकर आठों मैचों में टोटल कितने रन बनाए, तो आठ दूनी सोलह, आठ पंजे चालीस और एक इकतालीस। कुल मिलाकर जो रन बनाए हैं वो चार सौ सोलह रन बनाए हैं। कितने? चार सौ। पहले पाँच मैचों में पचास था तो पाँच गुणे पचास, तो कितना होगा? पच्चीस, यानी कि ढाई सौ रन हो गए। कितने हो गए? ढाई सौ रन। तो पहले पाँच मैचों का योग कितना है कुल रनों का? ढाई सौ। आठ मैचों का रनों का औसत कितना है? चार सौ सोलह। तो बच्चे तीन मैचों का औसत कितना होगा? तो पहले हम रन निकालेंगे तो छः घटाने पर, और ये बनेगा ग्यारह में से छः एक, यानी कि एक सौ छियासठ बनेगा। कितना बनेगा? एक सौ छियासठ रन बचे। तीन का भाग लगाएंगे तो कितना आएगा? तीन पंजे पंद्रह और तीन पंजे पंद्रह, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, यानी कि पचपन पॉइंट तीन तीन यहाँ पर रन आ रहे हैं जो पिछले तीन मैचों का औसत निकला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने Rudram one anti radiation missile का सफल परीक्षण किया है? देखिए अगर anti Rudram one anti radiation missile का जो सफल परीक्षण किया है ये भारत ने किया है। अब भारत की बात करें तो भारत के DRDO defence research and development organisation ने इसका सफल परीक्षण किया है। डीआरडीओ की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में होती है और इसके वर्तमान अध्यक्ष सतीश रेड्डी हैं। कौन है? सतीश रेड्डी हैं। इसका मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर स्थित है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली के अंदर स्थित है। अब भारत ने इजराइल की तरह एक और एंटी डिफेंस सिस्टम बनाया है। जैसे इजराइल में चलता है आयरन डिफेंस सिस्टम, हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल, तो भारत ने बनाया है इंद्रजाल। क्या बनाया है? इंद्रजाल। भारत ने एक और बनाया है, एक रॉकेट बनाई है, निर्भया रॉकेट बनाई है। कौन सी रॉकेट बनाई है? निर्भय। कौन सी रॉकेट है? निर्भय रॉकेट बनाई है, जो कि एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। कैसी मिसाइल है? सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली मिट्टी किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है? काली मिट्टी सबसे अधिक जो उपयुक्त होती है वो कपास के लिए उपयुक्त होती है। कपास को गोल्डन फाइबर भी कहा जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है गोल्डन फाइबर किसे कहते हैं, तो कपास को ही कहते हैं, जो कि काली मिट्टी के लिए सर्व काली मिट्टी में ज़्यादातर सर्वाधिक उपयुक्त है। कपास की खेती की बात करें तो कपास की खेती बांग्लादेश में ज़्यादा, सॉरी हाँ बांग्लादेश में ज़्यादा होती है और बांग्लादेश के अतिरिक्त भारत में, भारत के पश्चिम बंगाल में इसकी खेती सबसे ज़्यादा होती है कपास की। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीजनिंग का क्वेश्चन है, यदि P को P plus को दर्शाता है, Q minus को, R divide को, S गुणा को, तो इसका मान क्या होगा? देखिए 18, S का मतलब क्या है? S का मतलब है गुणा, 36, R का मतलब कितना है डिवाइडेड बाई बारह, Q का मतलब कितना है माइनस, और फिर आता है सिक्स, P का मतलब क्या है प्लस सात। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। तो बारह से काटेंगे तो कितनी बार, छत्तीस बार। अठारह तिया कितना होगा, चौवन, चौवन सात में से छः गया तो एक प्लस का एक, तो कितना आंसर आ जाएगा, सत्तावन। इस सवाल का सही जवाब होगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौबीस सेबों का चौबीस सेबों का क्रय मूल्य अठारह सेबों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत बताइए। देखिए अगर ट्वेंटी फोर एप्पल्स का जो सीपी है वो एटीन एप्पल्स के एसपी के बराबर है। कैंसिल आउट करेंगे, छः चार चौबीस, छः तिया अठारह, यानी कि सीपी और एसपी का अगर रेशियो निकालते हैं तो वो निकलेगा तीन अनुपात चार। क्या निकलेगा, तीन अनुपात चार, यानी कि तीन रुपये की वस्तु को चार रुपये में बेचा तो एक का फ़ायदा हुआ, कितने पर हुआ, तीन पर फ़ायदा हुआ, तो सौ का परसेंट निकालेंगे तो कितना आंसर आएगा, तो इसका सही जवाब आएगा thirty three mixed one by three percent, या फिर हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं thirty three point three three percent इसका सही जवाब होगा। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है क्रिकेट से। किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट खेल से संबंधित है देवधर ट्रॉफी। क्रिकेट के अंदर ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। 2020 में क्रिकेट का, क्रिकेट की तरफ से मतलब राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसको मिला था? तो रोहित शर्मा को मिला था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 का। 2019 का किसको मिला था? तो 2019 का मिला था मीराबाई चानू और विराट कोहली को। 2018 में किसको मिला था? तो महेंद्र सिंह धोनी को मिला था। आपसे इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन पूछ सकता है। आपसे पूछ सकता है देवधर ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है तो ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ईरानी ट्रॉफी का संबंध भी किससे है? क्रिकेट से ही संबंधित है। चलिए फ्रेंड्स आपसे एक क्वेश्चन मैं करता हूं, बताइएगा संतोष ट्रॉफी, संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? आप बताइएगा सुब्रतो ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? ठीक है, और आप बताइएगा मर्डेका ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? आप सभी को बता दूं इन सभी का संबंध एक ही खेल से है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। उनचासवीं समांतर रेखा किन दो देशों के मध्य सीमा रेखा है? देखिए उनचासवीं फोर्टी नाइन जो पैरेलल लाइन है ये अमेरिका और कनाडा के बीच में सीमा रेखा बनाती है। किसके बीच में? अमेरिका और कनाडा के बीच में सीमा रेखा बनाती है। ये कौन सी है? 49 पैरेलल लाइन। आपसे पूछ सकता है 38 डिग्री पैरेलल लाइन किसके बीच में बनाती है? तो ये उत्तरी कोरिया, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में, उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया के बीच में 38 डिग्री पैरेलल लाइन रेखा बनाती है। आपसे पूछ सकता है भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी सीमा रेखा है? तो पाक जल संधि है। क्या है? पाक जल डमरू मध्य जिसे बोलते हैं। आपसे पूछ सकता है भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी है? तो रेड क्लिफ रेखा है। कौन सी है दोस्तों? रेड क्लिफ रेखा है। आपसे पूछ सकता है भारत और भारत और चीन के बीच में कौन सी है? तो मैकमोहन रेखा है। कौन सी है? मैकमोहन रेखा, जो कि भारत और चीन के बीच में स्थित है। आपसे पूछ सकता है जो खैबर दर्रा है वो किन किन के बीच के मध्य स्थित है? तो ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में स्थित है खैबर दर्रा। आपसे पूछ सकता है टॉरस की जलसंधि कहाँ पर है? टॉरस की जलसंधि। तो इस बात का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, भारतीय नौसेना के चौबीसवें नौसेना अध्यक्ष कौन हैं? देखिए भारत से भारतीय नौसेना की बात करें तो नौसेना दिवस चार दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। आठ अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाया जाता है और पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जा सकता है। अगर बात करें नौसेना के जो अध्यक्ष हैं ये हैं एडमिरल करमबीर सिंह। वायुसेना की बात करें तो वायुसेना के आर के भदौरिया वायुसेना अध्यक्ष हैं। थल सेना की बात करें तो थल सेना के मनोज मुकुंद नरवाड़े थल सेना के अध्यक्ष हैं। आपसे पूछ सकता है कि वीएसएफ के अध्यक्ष कौन हैं, तो वीएसएफ के अध्यक्ष हैं राकेश अस्थाना। कौन है? राकेश अस्थाना बीएसएफ के अध्यक्ष हैं। इनमें से कोई ना कोई आपसे पूछ सकता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग से संबंधित है। संबंधित अक्षरों को ज्ञात कीजिए, यानी कि नेक्स्ट वाला टर्म क्या होगा। एल आता है बारह पर, पी आता है सोलह पर, क्यू आता है सत्रह पर, यू आता है इक्कीस पर। तो यहाँ पर अगर हम बात बना, कोशिश करते हैं सेट करने की तो देखिए बारह और पाँच सत्रह, सोलह और पाँच इक्कीस, यानी कि सेट हो रहा है। इसी तरीके से हम इसको आगे वाले को करेंगे तो वी होता है बाईस पर और एक्स होता है चौबीस पर, यानी कि सब में प्लस पाँच करना है। प्लस पाँच करने पर यह बनेगा सत्ताईस और ये बनेगा प्लस पाँच करने पर उनतीस। कितना बनेगा? उनतीस। सत्ताईस पर कौन सा आएगा? छब्बीस के बाद ए आ जाता है फिर, और उनतीस, छब्बीस के बाद कितने बचे? चार बचे, यानी कि छब्बीस के बाद छब्बीस तक होगा, सत्ताईस पे ए, अट्ठाईस पर बी और उनतीस पर सी। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? ए सी इसका सही जवाब होगा, यानी नेक्स्ट वाला टर्म क्या होगा? ए सी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ सौ नब्बे रुपये पर पाँच वर्षों का साधारण ब्याज सोलह परसेंट की वार्षिक दर से ज्ञात कीजिए। अगर हम सिंपल इंटरेस्ट की बात करें तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? P R T upon hundred. क्या होता है? P R T upon hundred. तो इसी का बस यूज़ करके निकाल सकते हैं इंटरेस्ट। तो पी कितना है? मूलधन है नौ सौ नब्बे रुपये, आर कितना है सोलह इंटू टी कितना है पाँच वर्षों के लिए बटा सौ। जीरो से गया जीरो, पाँच से गया दो बार, दो से गया आठ बार। आठ का उड़ा निन्यानवे से करेंगे तो आठ का उड़ा निन्यानवे से कितना बनेगा? आठ सौ में से आठ ही कम होगा तो सात सौ बानवे आएगा। कितना आएगा? सात सौ बानवे रुपये, और सात सौ बानवे रुपये ही इसका साधारण ब्याज होगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है महावीर स्वामी की माता का नाम क्या था? देखिए महावीर स्वामी की जो माता का नाम है ये है त्रिशला। क्या है? त्रिशला है महावीर स्वामी की माता का नाम।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वायुमंडल में ओजोन गैस परत कहाँ पाई जाती है? वायुमंडल में ओजोन गैस जो पाई जाती है ये समताप मंडल में पाई जाती है। सबसे नीचे होता है क्षोभ मंडल। कौन सा होता है? क्षोभ मंडल सबसे नीचे होता है। उसके ऊपर होता है समताप मंडल। कौन सा होता है? समताप मंडल। फिर इसके ऊपर होता है ओजोन मंडल। फिर इसके ऊपर होता है बहिर्मंडल। कौन सा होता है? बहिर्मंडल। क्षोभ मंडल के अंदर ये बादल वगैरह होते हैं, ये सभी इसमें आ जाते हैं। समताप मंडल के अंदर बिजली, क्षोभ मंडल के अंदर बादल, बिजली का कड़कना, ये सब इसी में आ जाते हैं। और समताप मंडल में आपसे पूछता है वायुयान कहाँ उड़ते हैं, तो ये वायुयान समताप मंडल के अंदर ही उड़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रिजन डायरी पुस्तक किसने लिखी है? तो जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण ने लिखी है प्रिजन डायरी। इनका संबंध किससे है? 1971 की जो संपूर्ण क्रांति हुई थी, कौन सी हुई थी? संपूर्ण क्रांति हुई थी 1971 में, उनसे संबंधित है जयप्रकाश नारायण का। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस। आपको पेपर कैसा लगा, क्वेश्चन कैसे लगे, ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन है जो कि स्टूडेंट्स के द्वारा भेजे गए थे। दोस्तों आप सभी को बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye, love you to all.